तो भाजबद्यक्ष अमित शाद्वारा प्रेस कांफरेंस नो आयोजन करायोचे आवो सांभड़े तेमनो शुरू कहवोचे यहाँ पार्लामेंट्री बॉर्ड की मीटिंग के बाद तुरंद पुलाया है देव के राष्टरपती का चुनाव हुना है लोग तंत्र की यह सर्वोच जगय के लिए भारतिय जन्ता पार्टी और NDA ने काफी समय से सभी ललों से चर्चा विचार चालू किया था और जिस प्रकार से फीड़बेक मिले और समार जीवन के भी कई हिस्सों से चर्चा करने के बाद एक लंबी सुची का विचार आज भारतिय जन्ता पार्टी के पार्लामेंटिक बौर में हुआ और अंत में ग्राष्टपती पर्थ के चुनाव में NDA के प्रत्यासी के रूप में आज स्री रामनात कोवीद गवर्नर बिहार का नाम तढ़ किया गया है और में रामनात जी का परिचय भी आपको देना चाहूँगा रामनात जी हमारे बहुत पुराने भारतिय जन्ता पार्टी के वरिष्ट नेता रहे अभी वो गवर्नर बिहार है उत्तरबदेश के कानपूर दिहार जीला के परोख काउं के मूल निवासी है दलित समाथ से संघस कर्द कर अपनी राजितिक केरियर में इतने उंचे मकाम तक अब तक पहुँचे है उच्च ने आयलाई और उच्च तम ने आयलाई हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट दोनों जगे में एक अच्चे प्रेक्टिशनर इनाचे उन्होंने वकालत भी की है भारत सरकार के भी वो वकिल रहें बारा साल तक गामलाज जी राज्यसभा में भी रहें भारते जन्ता पार्टी अनुसुचित मोर्चा के वो अध्यक्त रहें यूपी के भी महासचीव रहें अनेक पार्टी के पदों पर उन्होंने काम किया है संसर की अनेक समीतियों में उनका महतवपूर्ण योगडान रहा है विशेश रुख से विध्यार्थियों के लिए समाज के पिछड़े वर्गों के लिए दलीत और दवेक पुचलों के लिए हमेशा वो संगर्ष करते रहें रामनाजी के भारतिय जन्ता पार्टी में अनेक प्रकार के पदों पर जिम्मेदारी का निर्वहन करते करते आज वो लगबक तीन साल से बिहार राज्य के गवर्णर के रूप में अपना योगदान दे रहे हैं और रामनाजी हमेशा से घरीब समाज के साथ देश के घरीबों के साथ पिछड़ों और दलीतों के साथ जुड़े रहे हैं एक घरीब के घर में जन्म लेकर संघर्ष करकर दलीत परिवार के बैग्राउंड के साथ इतने उंचे मकाम पर रामनाजी सारोजिनी जीवन पर पहुँचे हैं और हमने आज भार्तिय जन्ता पार्टी ने स्री रामनाजी का नाम पार्लामेंटिक बोर्ड ने तई किया हैं तो NDA के सभी साथी दलों की वर्ड से स्री रामनाजी कोवी जी नाश्टरपती पर के लिए प्रत्यासी होंगे नाम ताई करने से पहले भी हमने देज के सभी रातितिक दलों से चर्चा की है आज नाम ताई करने के बाद NDA के सभी साथ्यों को भी सुचना की भी कही है, सुचना हो भी रही है प्रजान मंत्री जी ने स्वयम कॉंग्रेस अध्यक्सा स्रीमती सोन्याजी से बात की है पूर्वा प्रजान मंत्री डॉक्टर मन महन सीन जी से बात की है वरिष्ट निताहों चे बात की है और सब को ये नाम हमने आज इन्फों किया है भारते जन्ता पार्टी और NDA आशा करते हैं कि दलिग समात से संगर्ष करकर धरीद के घर में जन्म लेकर संगर्ष करकर सर्वसहमर प्रत्यासी होंगे इसलिए हम सब लोग आशा करते हैं अभी तो हमने इंफों किया है वो अपनी पार्टी के साथ चर्चा करकर आगे बटाएंगे नामंकन की दिखी तीथी तो रामनाजी से चर्चा करकर तई करेंगे बड़ी बड़ी जो अभी सोच बनी है तेईश तारिक को नमंकन होने की संभावना है एक एक करकर तेज़े ना अभी कोई विचार नहीं हुआ उप राश्टों करेंगे संदेश तो मैंने दे दिया जो देना है अब आप लिकारते रहे हैं अभी हमने इंफर्म किया है वो आपको बदाने के लिए नहीं है कितने नाहों का चर्चा अभी हमने इसी बात नहीं हुई थी उद्धव ठाकरी जी उन्हों कर देता कि आप पहले नाम तैकर का बताईए आज उनको नाम बता दिया गया सभी से हमारे वरिष्यर्म का संपर करेंगे एक आट डेड़ गंते में सभी से चर्चा विचार हो जाएग हमने तो बहुत आशा के साथ कौन किया है मुझे लगता है बाएनलाट सभी लोग सहमत ये आपको मैं बचा नहीं सकता आपके सवाल का एड्रेस गलत है जेडियू को पुझना चाहिए नहीं मैं किती और पार्टी के मत क्या करेंगी इस पर मत प्रगट करना नहीं चाहूँ नहीं उन्होंने बताया है कि हम पार्टी के और बाकी दलों के साथ चर्चा विचार करकर बतायेंगे सबसे बात करने वाले मैं तो आता करता हूँ कि सबी लोग सर्व सहमती करेंगे चली आप इसमें मैं क्या कह सकता हूँ ने ऐसा कोई हमला नहीं हो रहा है ऐसा कोई हमला नहीं हो रहा है मैं इससे सहमत नहीं हूँ चली आ गरने वाल जादे सवाल पूछने का इसमें बनता नहीं हूँ त्वेंडी तरफ थी राश्रपती ना उमेदवार नी जाहरात थाई चुकेशे अमेत शादवारा जाहरात कराईशे तो अमेत शाद रफ ती जरीते जाहरात कराईशे रामनात कोविंद नी जाहरात कराईशे महारत पनुशे की बीज़ेपी दलीत मोर्चा ना प्रमुख पन कोविंद रही चुकेशे हाल बिहार ना गवर्न रहता तो जरीते रामनात कोविंद पर जरीते पसंगी उतारवामा अविशे एंडिये तरफ थी राष्टपती न उमेदवार नी जाहरात थी चुकीशे महारत पनुशे जरीते राष्टपती नी चुटणी आवनार थी तेने लईने हवे उमेदवार नी जाहरात एंडिये तरफ थी कराईशे हाल अमित शाय जेरितें जाहिराथ करीशे आपने जनाविद्य के रामनात कोविन दिनी जाहिराथ करीशे देश मा राश्चरपती चुटणे नी सर्गर्मी तेज थाई छे तरे चुटणे पंचे बूधवारे सांजे प्रेस कॉंफरेंस करी जमा चुटणे पंचना अध्यक्ष नसीम जहिदी जनाविव के 17 जुलाई सोमवारे राश्चरपती पदमाटे मत लेवामावशे आने 20 सारीखे तेनी मत गणना थर्षे तेरे हवे नजर करिये कि राश्चरपती नी चुटणे कई प्रकारे थाई छे